अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे, जहाँ हो खुश हो और अल्लाह आपको सेहत अता फ़रमाए, हर बीमारी से बचाए, आमीन सुम्मा आमीन। सुबह सुबह हमारे घर में चाय बन रही है और मैं चाय बना रही हूँ सबके लिए। और हमारे घर में कई हैं, कई फैमिली रहती हैं, मेरी चाचियाँ रहती हैं कई, और सबके घरों में चाय बन रही है सुबह सुबह। गांव में सभी लोग चाय बना रहे हैं इस वक्त। और मैं बहुत जल्दी ही खड़ी होती हूँ, वैसे सब काम कर लिया मैंने। सबसे पहले तो मेरा भैंसों का काम होता है, मैंने बर्तन भी धो चुकी हूँ और सारे काम मैंने रोटियाँ वोटियाँ बना ली हैं सब कुछ। और मैं अब बना रही हूँ आलू की चटनी, यानी आलू भुर्जी भी बोलते हैं इसको। मैंने आलू बॉईल किए हैं आज बहुत ज़्यादा। फुप्पो मना कर रही थी तो मैंने आलू और दो फालतू ले लिए थे आज, लेकिन इसके ऊपर दो आलूओं को जो फालतू लिए हैं उसके ऊपर मेरा मूड इतना ख़राब हो गया, इतना ख़राब हो गया, क्या बताऊं मैं आपको। थी और कहने लगी कि इतना क्यों कर रही है, तो मैंने फालतू इसलिए लिए थे क्योंकि दोपहर में हो जाएगा कोई ब्रेकफास्ट मैं बच्चों के लिए कर दूँगी, तो मेरी यही उम्मीद थी, तो मैंने इसलिए फालतू बॉईल किए। और अब मैं आलू की भुर्जी बना रही हूँ। सारे काम मेरे फिनिश हो गए हैं और मैं स्टार्ट करती हूँ व्लॉग, रसोई से ही करती हूँ। लेकिन मेरे व्लॉग आने में बहुत देर हो गई थी, दो दिन हो गए थे, तो मैं कुछ ना कुछ घर में चलता रहता है, मूड ऑफ रहता है और कुछ होती है कि मैं एडिट वेडिट नहीं कर पाती हूँ। जब मूड ख़राब हो जाता है तो दिक्कत होती है, तो मैं तबीयत ठीक नहीं थी, ऐसे लगता है कि जैसे दिमाग में छाले पड़ गए हों और ज़ख्मी सा दर्द होने लगता है। इसी प्रॉब्लम्स को बहुत सी प्रॉब्लम है मेरे लिए, आप जानते ही हैं। और कुछ मैं इसकी भी टेंशन करती हूँ कि जब मैं आप लोगों के लिए अपना व्लॉग नहीं सेंड करती। तो अब मैं बना रही हूँ आलू, देखो मेरी आलू की चटनी। और इसमें मैंने चटनी में सब कुछ पीस लिया है, जीरा मिर्च सब कुछ पीस लिया है इसमें, और लहसुन पीस लिया है, और लौंग ली है एक, डोडा लिया है एक। तो गरम मसाला मैं पिसा इसमें वैसे नहीं डालूँगी, तो मैंने इसमें ऐसे ही पीस लिया है कि ज़्यादा ही खाते भी नहीं है तीखा। और इसको मैं भून कर ही करती हूँ। प्याज और टमाटर सब मैंने भून लिया था कि बहुत से लोग वैसे डालते हैं इसमें ऊपर से, वो मुझे अच्छा नहीं लगता। सभी तारीफ़ करते हैं इस चटनी को, तो आप भी बनाइए, कैसी बनाते हैं आप मुझे बताइए कमेंट कर कर। तो मैं इसमें नमक वमक सब कुछ मैंने इसमें बॉईल, आलू में भी डाला था, बॉईल किया था, तो मैं इसमें भी डाल लेती हूँ। और अब मेरी आलू की चटनी बन गई। आप भी मुझे कमेंट कर बताइए। और प्लीज़ आप मेरे चैनल को, जो भी मेरे ब्लॉग को देख रहे हैं, वो सब्सक्राइब करा करो, वीडियो लाइक शेयर करा करो, कमेंट करा करो मेरे लिए। मैं आप जो आपको मुझसे पूछना हो, मेरी कोई रेसिपी में कोई मिस्टेक वगैरह लगती हो आपको, तो आप कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि अभी नया नया चैनल है तो मैं खूब कोशिश करती हूँ अपना व्लॉग बनाने में और व्लॉग डालने में तो टाइम मेरा कुछ बीच में हो जाता है। मैं बना नहीं पाती, कभी एडिट नहीं कर पाती तो कभी नेट कम होता है, वन जी बी का होता है तो कभी मैं हस्बैंड के से चुरा लेती हूँ। हस्बैंड भी एक बार सवाल करने लगा था कि इतना नेट खाती हो, दो हज़ार का नेट महीने का होता है, क्या करती हो? <laughs> मन की ये भी ये करने लगा और कभी इसका खुलासा होएगा पता नहीं मेरा व्लॉग का। तो अब मैंने बना लिया है, अब मेरा काम रेडी हो चुका है, सबके लिए देती हूँ। सब आएँगे तो सबको परोसना होगा, सारे जब इकट्ठे हो जाएँगे सबके लिए मैं एक बार ही दे देती हूँ। मेरे बर्तन थे मैंने धो लिए हैं और अब मेरे कपड़े मशीन लगा रही हूँ क्योंकि कपड़ों को धोना है। और देवर आए थे, देवर के भी कपड़े थे, दिल्ली से आया था वो, उसके इकट्ठे होते हैं हफ्ते के कपड़े, हफ्ते में आ जाता है तो सबके कपड़े मैं लगा रही थी, इनको फिनिश करूँगी। काफ़ी टाइम लग जाता है। यहाँ पर चाची की मशीन लग रही थी दूसरी साइड, तो वो भी कपड़े धो रही थी और मैं भी धो रही हूँ। तो अब मेरे बर्तन वगैरह जो बोतल हैं इनको भर लेती हूँ, खाली हैं सब भर लिया, फिनिश हो गए तो अब मैं रेस्ट कर लेती हूँ थोड़ा सा। दोपहर में अब हो गया मेरा टाइम दो बजे का, तो मैं नीचे गई हूँ। अब नीचे आकर मैंने बच्चों के लिए चाय बनाई, तो बड़ी लड़की बोलती है, फिर वो तालीम के लिए जाती है, पढ़ने के लिए, उर्दू पढ़ने के लिए जाती है, तो मैंने की ये रसोई में ही बना लेती हूँ। मैं सोच रही थी कि अपना इंडक्शन को यहाँ पर जमा लूँ, यहीं पे सही रहेगा, ये उसमें तो जगह भी नहीं है चूल्हे वाली रसोई में, उसमें काफ़ी धुआँ भी होता है और उसमें जगह भी नहीं है, तो मैं सोच रही किसी में जमा लूँ। तो ये गंदा हुआ पड़ा है इतना, इसको कभी कभार कर देते हैं, हफ्ते में दस दिन में कर देते हैं, काफ़ी गंदा हुआ पड़ा। तो इसकी सफाई की मैंने, मैंने इसको साफ़ कर लेती हूँ सारा। वैसे बहुत साफ़ सुथरा है पर थोड़ी बहुत गंदगी थी, मैंने इसको साफ़ कर लेती हूँ इसमें। और इसकी ठेठी मैंने बंद कर रखी है क्योंकि ये टपकती है, इस ये सही नहीं होती और टपकती थी। मैंने एक बार कहा था अभी तो उसने इग्नोर कर दिया देवर ने, और इसको सही कर दो, टपकती रहती है तो टंकी का पानी जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो इसको मैं अब ओपन नहीं कर रही कि ओपन करूँगी तो फिर ऐसा ही दिक्कत देगी। तो इसको साफ़ कर कर इसमें अपना इंडक्शन जमाती हूँ। इंडक्शन जो मिला था मेरे भाई ने गिफ्ट में दिया था, आज उसको इस्तेमाल करती हूँ। लड़की कहती रहती है मम्मी ये दोनों चीज़ है मिली थी तुम उनको यूज़ क्यों नहीं करती? तो मैंने की सोचा चलो उसको यूज़ कर लेती हूँ आज दोनों को, तो इसी में जमाती हूँ। कैसा लगा इसका मैंने कभी किचन की कोई दिखाया नहीं, कोई टूर नहीं बनाया था, लेकिन आगे होगा तो कोशिश करूँगी आगे टूर बनाऊँगी।
वैसे काफ़ी तीन किचन है, एक में आटा होता है, वो भी ऐसी थी कि जैसे चूल्हे की ही, एक में चूल्हे की है, उस पर गैस उसी में रखते हैं क्योंकि वो वहाँ पास ही पड़ जाता है, जब रोटी वगैरह लेते हैं वहीं के वहीं तो पास पड़ जाता है, इसमें नहीं जमाने देती। फूफी कहती है कि वहीं पे रहने दो, कौन इधर फिर आएगा, फिर कौन उसमें जाएगा, वहीं पे रहने दो। तो उसे वहीं पे ही रखते हैं, इसमें नहीं रखते। इसमें फालतू का होता है सामान जो फालतू आ जाता है रसोई का, तो उसे इसमें ही रख देते हैं सारे सामान, जैसे दाल वगैरह सारी चीज़ भी जो फालतू होती हैं तो उसी में रख देती हूँ। इसी में ही अपने जैसे ग्रेवी व्रेवी मुझे बनानी होती है, जैसे प्याज वगैरह टमाटर इसमें भून लेती हूँ, वो ग्राइंडर कर लेती हूँ, मिक्सी वगैरह रख रखी थी तो मैं indection को चालू करती हूँ। तो इस पर मैंने रख दिया है। वैसे ये काफ़ी अच्छा है, इस पर सब तरह की है, जैसे भी इसमें स्टोव जैसे कुछ बनाना, इडली डोसा वोसा वगैरह जिसमें मंदा करना हो सब है इसमें। बारह सौ तक था, लेकिन मैंने बड़ा, बस इसकी ये दिक्कत होती है कुछ नहीं, इसमें करंट भी नहीं आता और इसमें दिक्कत होती है कि नीचे बस इसे भीजना नहीं चाहिए नीचे से, और भीजने से इसे बचाना चाहिए। नहीं इसको ऊपर प्लेट के ऊपर तो उफन भी जाता है, बॉईल करते हैं जैसे कुछ वगैरह उफन जाता है, उससे भी कोई दिक्कत नहीं होती, वो अंदर नहीं जाता। सारा भी देखो खुशी के मारे यहीं पर बैठी है और चाय के सब ये इंतज़ार दोनों बहनें ऐसे करती हैं कि वो बड़ी वाली भी खड़ी थी और बड़ी लड़की ज़िद करने लगी कि मम्मी बनाओ, ब्रेड लेकर आई थी मैंने, हमने चाय वैसे पी भी ली थी और फिर भी बनाने की ज़िद कर रही है चाय खाली पी डर की वजह से। मैंने आलू की चटनी बनाई तो थी, लेकिन फुप्पो ने वो चटनी खाई नहीं, वो रात की सब्ज़ी खाई थी जो बासी जो फ्रिज में रखी थी ही तो फ्रेश वैसे, लेकिन वो खाई थी। मेरा मूड इतना ऑफ हो गया था कि मैंने इतना उससे बनाया था और उस मैंने आज दो वो दो बॉईल कर लिए, दो फालतू आलू ले लिए थे तो उसमें क्या हर्ज है, लेकिन फुप्पो ने पता नहीं मूड बना रखा था तो दोनों माँ बेटियों ने वही खा लिया था रात की सब्ज़ी। तो ये आलू की चटनी बहुत सारी भरी पड़ी है और लोगों के लिए भी दी थी, देवर और अपने हस्बैंड सबके लिए दी थी, लेकिन ये बची पड़ी है। अब इससे मैं इसकी मेरी चॉइस दी थी कि मैं ब्रेकफास्ट बनाऊँ दोपहर में चाय के साथ, लेकिन बना नहीं पाई थी क्योंकि मुझे डर था कि उसने पहले ही मुंह बना लिया था तो मैंने वो बन, नहीं बना पाई। तो अब लड़की ज़िद कर रही है शाम को, मुझे काम का टाइम था, लेकिन कह रही कि मम्मी बनाओ, तो मैंने सबके लिए बनाया, फुप्पो के लिए।
लड़की जिद कर रही थी कि मम्मी जैसे मामू के बनाती है ऐसे ही बनाओ ना, सैंडविच बनाओ ना। तो अब चीज़ वगैरह तो हमारे पास नहीं था तो मैंने आलू की चटनी से ही बना लेते हैं, लेकिन इंशाअल्लाह जब कभी चीज़ हमारे पास होगा तो हम बनाएंगे ज़रूर। अच्छा बनता है, बहुत स्वादिष्ट सॉस, हरी मिर्च होती है, हरी मिर्च की चटनी तो वो भी होती है, उससे बहुत अच्छा बनता है। इसमें बीच में चीज़ लगा देती तो और भी टेस्टी होता।
तो मैंने आज ये देखो मेरा दूसरा गिफ्ट था तो मैंने ये यूज़ कर लिया, बहुत अच्छा है। देखो टोस्टर बहुत अच्छा है, इससे बहुत जल्दी होता है, लेकिन इतना तवा जल्दी गर्म नहीं होता जितना जल्दी इस पर हो जाता है।
तो ऐसे ही सोचती हूँ क्या करूँ, फिर मैं ऐसी मेरी ख़ास फुप्पो है तो मुझे इस बात से ज़्यादा टेंशन होती नहीं, लेकिन होता है सास नंद का, बहू बहू का, सास बहू का ये होता है आपस में ऐसा वो, पर मुझे ज़्यादा फ़र्क तो इससे पड़ता है कि लेकिन मेरी ख़ास फुप्पो है और फिर वह ऐसा करती है। मैं तो ये कहती हूँ कि कोई रिश्तेदारी में दे ही मत, मौसी फुप्पी के देते हैं जैसे, ऐसा कोई मत दे, ऐसा तो कोई वैल्यू नहीं होती है। वैसे अगर रिश्तेदारी में दे देते हैं तो ना कोई वैल्यू नहीं। Saadi k baad में लड़की के लिए क्या क्या झेलना पड़ता है, लेकिन मैं अच्छे घर से हूँ, ये हूँ, फिर मैं यही वजह से कहती नहीं हूँ कि हाँ कि फुप्पो भी है उसी घर की तो मैं भी उसी घर की बेटी हूँ। ये मेरी साइड लेंगे तो उस पर बहुत फ़र्क पड़ेगा, मेरी साइड लेंगे तो मैं इसलिए मैं घर वालों से कुछ कहती नहीं हूँ। कुछ माँ बाप की तबीयत ठीक नहीं रहती तो इसलिए भी नहीं कहती। तो अपने आप बस अल्लाह कभी दिन को बदलेगा। तो मैं की चलो कोई बात नहीं, बातें शेयर करूँ तो मुझे मेरा दिल बहुत हल्का होता है। सारा के लिए बनाया था, इसमें नहीं था कोई सब्ज़ी वगैरह, तो मैंने इसमें इसके लिए बिना वैसे डाल दिया घी लगाकर, खाती नहीं मिर्च, तो मैंने उसके लिए बना दिए, सबके लिए दे दिए, लेकिन मेरे लिए बचे हैं बाद में। जो आसपास के मोटे वाले होते हैं तो वो मेरे लिए बचे हैं, ऊपर वाले और नीचे वाले।
तो अब ये फिनिश हो गए हमारे सारे, तो हम अपना व्लॉग का यहीं एंड करते हैं और गुजारिश करते हैं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।